नमस्ते दोस्तों, moni rasoi में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं चना दाल की सब्ज़ी। जब घर में कोई सब्ज़ी ना हो तो आप इस सब्ज़ी को ज़रूर बनाएँ। ये सब्ज़ी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए अब हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। और हाँ, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें, जिससे आपको मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए अब हम चना दाल का टेस्टी सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। चना दाल का टेस्टी सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी चना दाल लिया है। इसे सबसे पहले पानी में भिगा देंगे और इसे चार से पाँच घंटे के लिए छोड़ देंगे। चार पाँच घंटे के बाद हम देखेंगे कि चना दाल अच्छे से फूल गया है। अब हम इसे अच्छे से धो लेंगे और इसका सारा पानी निकाल देंगे। तो ये मैंने सारा पानी निकाल लिया है। अब इसे हम पीस लेंगे। पीसने के लिए एक मिक्सी ग्राइंडर में इसे हम डाल देंगे और अब इसमें चार पाँच लहसुन, एक इंच अदरक, दो हरी मिर्च। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो लहसुन को आप यहाँ स्किप कर दें और थोड़ा सा पानी डालकर इसे हम पीस लेंगे। यहाँ पे ध्यान देना है कि दाल को हमें ज़्यादा फाइन नहीं पीसना है, यहाँ हमें थोड़ा सा दरदरा पीस के तैयार करना है। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमारा चना दाल का पेस्ट रेडी हो गया है, आप देख सकते हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। तो गैस को ऑन करके पैन को गैस पर गरम कर देंगे। पैन के गरम होते ही इसमें हम दो चम्मच तेल डालेंगे। तेल के गरम होते ही इसमें वन फोर्थ चम्मच हींग डाल देंगे और फिर जो हमने दाल पीस के रखा है उसे भी इसमें हम डाल देंगे। अब इसमें हमें वन फोर्थ कटोरी पानी डालना है। तो इस पानी को हम जार में डालकर जार में जो बचे हुए दाल हैं उसका भी यूज कर लेंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। अब इसे हमें चलाना शुरू कर देना है। दाल जो है कि ये तुरंत ही गुठलियाँ बनना शुरू हो जाती है, तो इसलिए दाल को लगातार चलाते रहें। और हाँ, दाल को जब आप पैन में डाल रहे हैं तो उस समय गैस का फ्लेम लो रख कर दें। हम इसे लो फ्लेम पर छः से आठ मिनट तक पकाएंगे। जैसे कि हम हलवा बनाते हैं उसी तरह से हमें इसे पका लेना है। जब ये अच्छे से पक जाएगा तो यह खुद ही पैन से अलग होने लगेगा।
आठ मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दाल पैन से अलग होने लगा है। दाल हमारा पक चुका है। अब गैस को हम बंद कर देंगे और इसके बाद एक प्लेट में तेल से ग्रीस कर लेंगे। उसके बाद ये मिक्सचर जो हमने तैयार किया है, इसे इसमें डाल देंगे और एक कटोरी में ठंडा पानी, यानी कि रूम टेम्परेचर वाला पानी, एक कटोरी में रख लेते हैं और हथेली को पानी से हल्का से भिगाकर इसे इस तरह से फैलाएँगे। इससे क्या होगा कि मिश्रण हमारे हाथों में चिपकेंगे नहीं और हमें गर्म भी नहीं लगेगा। तो इस तरह से आप पूरे अच्छे तरीके से इसे फैला दें और फिर इसे पूरा ठंडा होने के लिए रख दें। अब ये देखिए हमारा मिश्रण पूरा अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब इसे हम बर्फ़ी के शेप में कट कर लेंगे। आप अपने पसंद के अनुसार कट कर लीजिए। आप चाहे तो स्क्वायर भी इसको कट कर सकते हैं या बर्फ़ी के शेप में भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने बर्फ़ी के शेप का कट कर लिया है। अब चलिए इसे हमें सेलो फ्राई करना है। तो चलते हैं हम गैस की तरफ। पैन में थोड़ा सा तेल गरम करेंगे। तेल के गरम होते ही इस बर्फ़ी को हम सेलो फ्राई करेंगे। आप चाहे तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। इसे हमें दोनों तरफ से हल्का सा फ्राई करना है। यहाँ पर गैस का फ्लेम मीडियम रखें। जब एक तरफ फ्राई हो जाए तो इसे हमें पलट कर दूसरी तरफ भी इसी तरह से फ्राई करना है। इसे आप इस तरह से भी खा सकते हैं नाश्ते में। तो ये देखिए हमारा दोनों तरफ अच्छे से फ्राई हो गया है। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं और बचे हुए बर्फ़ी को भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेते हैं। अब हम सब्जी बनाएंगे। तो गैस ऑन करके पैन को गरम करें। इसमें हम सरसों का तेल डालेंगे। सरसों के तेल में ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है। आप चाहे तो दूसरे तेल का भी यूज कर सकते हैं। तेल गरम होने के बाद इसमें आधा छोटा चम्मच जीरा, दो तेज़पत्ता, दालचीनी, लौंग और एक बड़ी इलायची को इस तरह से क्रश करके डाल देंगे। इसे पका लें। अब इसमें हम दो मीडियम साइज का प्याज को डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने प्याज को बारीक काट के डाल दिया है। अब प्याज को हमें तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकाना है। प्याज को हमें तब तक पकाना है जब ये हल्का गुलाबी ना हो जाए। प्याज हमारा हल्का गुलाबी हो गया है, हमारा प्याज पक चुका है। अब यहाँ पर हम एक छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और अब इसे हम पका लेंगे।
ये हमारा प्याज, अदरक, लहसुन पक गया है। अब इसमें हम मसाले डालेंगे। आधा छोटा चम्मच हल्दी, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच गरम मसाला और अब इन सबको हम अच्छे से मिला देंगे। यहाँ पर गैस का फ्लेम लो रखें, जिससे हमारा मसाला जले नहीं। अब ये मसाला हमारा भुन गया है। अब यहाँ पर हम डालेंगे एक बारीक कटा हुआ टमाटर। आप चाहे तो टमाटर का पेस्ट भी डाल सकते हैं। अब इसे हम मिला देंगे। अब यहाँ पर हम थोड़ा सा पानी और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। ध्यान रहे कि नमक हमने बर्फ़ी में भी डाला था, उस हिसाब से यहाँ पे आप अपना नमक डालें। नमक और थोड़ा सा पानी डालने से टमाटर हमारा जल्दी से नरम हो जाएगा। अगर आप टमाटर का पेस्ट डाल रहे हैं तो इस समय आप पानी और नमक डालने की ज़रूरत नहीं है। अब टमाटर को हमें प्याज के साथ पाँच से छः मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर पका लेना है। तो यहाँ पर मैंने पैन को कवर कर लिया है और लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे पकने दे देती हूँ। यहाँ पर टमाटर और मसाला अच्छे से पक गया है। मसाला से तेल निकलने लगा है। अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो यहाँ पर मैंने वन एंड हाफ कटोरी पानी डाला है। अब इसे मिला देंगे और अब हम ग्रेवी को ढक के उबलने के लिए छोड़ देंगे। और आप देख सकते हैं ग्रेवी में उबाल आ गया है। अब जो हमने चने दाल की बर्फ़ी बनाकर रखा है, उसे इसमें डाल देंगे। गैस का फ्लेम मैंने यहाँ पे मीडियम रखा है। बर्फ़ी डालने के बाद इसे हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, चार से पाँच मिनट के लिए ढक कर इसी तरह से लो फ्लेम पर पकाना है। तो इसे मैं ढक देती हूँ और पाँच मिनट के लिए पकने देती हूँ। पाँच मिनट के बाद इसे एक बार हम मिला लेते हैं। ये सब्ज़ी हमारा बन चुका है। अब इसमें थोड़ा सा हम धनिया पत्ता डाल देते हैं और गैस को बंद कर देते हैं और फिर कवर करके पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे, जिससे ये ग्रेवी थोड़ी थिक हो जाएगी।
तो ये लीजिए दोस्तों, chana dal ki barfi की सब्ज़ी हमारी बनकर तैयार हो गई है। इसे मैंने सर्विंग बॉल में निकाल लिया है। तो कितनी मज़ेदार और स्वादिष्ट सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। जब भी आपके घर में कोई सब्ज़ी ना हो तो आप इस सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।